आज इस वीडियो में मैं आप सबके साथ कोई कहानी नहीं बल्कि कुछ अच्छी बातें लेकर आई हूँ, जिसका कोई ना कोई अंश हमारे जीवन के साथ जरूर जुड़ा हुआ है। मुझे उम्मीद है कि आप सबको ये पसंद आएंगी, लेकिन इनमें से आपको कौन सी बात अच्छी लगी ये मुझे बताना ना भूलिए।
Welcome back to my channel tuition here.
मेरी पहली अच्छी बात है एक बच्ची की सोच की। एक छोटी बच्ची अपने पिताजी के साथ कहीं जा रही थी। रास्ते में एक पुल आया जहां से तेज बहाव में पानी नीचे बह रहा था। ये देख पिताजी ने कहा कि तुम डरो मत, बस मेरा हाथ पकड़ लो। तभी उस मासूम बच्ची ने कहा, नहीं पापा, मैं आपका हाथ नहीं पकड़ूंगी, आप मेरा हाथ पकड़ लो। ये सुन उसके पिताजी हंसने लगे और पूछा, दोनों एक ही तो बात है, चाहे तुम मेरा हाथ पकड़ो या मैं तुम्हारा। तभी वे बोली, नहीं पापा, अगर मैं आपका हाथ पकड़ूंगी तो हो सकता है मुश्किल आने पर घबरा कर मैं उसे छोड़ दूं, पर मुझे पता है कि अगर आप मेरा हाथ पकड़ोगे तो मुश्किल आने पर भी मेरा हाथ नहीं छोड़ोगे। अब आप समझ ही गए होंगे कि एक बेटी के मन में अपने पिता के लिए कितना विश्वास है, और उसका विश्वास यही है कि उसके पापा कभी भी मुश्किल आने पर उसे अकेला नहीं छोड़ेंगे। मेरी अगली कहानी है पशु पक्षियों की सेवा में भी अपना स्वार्थ देखना। एक समय की बात है, एक महिला एक गाय को केला खिला रही थी, जिसे देख उस गाय ने मुंह मोड़ लिया। वह औरत काफी देर तक उसके पीछे पड़ी रही, पर उसने नहीं खाया। जब औरत नहीं मानी तो गाय ने उसे सींग मारने की कोशिश की, पर केला नहीं खाया। वह महिला भी डर कर बिना केला खिलाए ही वहां से चली गई। महिला के जाते ही पास खड़े सांड ने उससे पूछा कि वे औरत इतने प्यार से तुम्हें केला खिला रही थी, पर तुमने क्यों नहीं खाया? तभी गाय बोली, प्यार नहीं, मजबूरी है। तुम जानते नहीं कि आज एकादशी है। ये महिला मुझे केला खिलाकर पुण्य कमाना चाहती थी। वैसे तो कभी नहीं पूछती, जब गलती से मैं इसके घर के आगे चली जाती हूँ तो डंडा लेकर मारने को दौड़ती है। एक प्रेम से सूखी रोटी ही दे देती तब भी मैं इसे दुआएं देती। देखा आप सबने कि एक जानवर के अंदर भी कितनी फीलिंग्स है जो उन्हें समझाती है कि कौन उनसे प्यार करता है और कौन उन्हें स्वार्थ के लिए इस्तेमाल करता है। इसलिए हो सके तो जानवरों को अपने द्वार से कभी भूखा ना जाने दें। अगर नहीं है तो उनके माथे पर प्यार से हाथ फेर दें और क्षमा मांग लें। मेरी अगली अच्छी बात है एक औरत के जीवन की सच्चाई।
एक औरत के जीवन की कड़वी सच्चाई यही है कि उसे कभी-कभी लगता है कि औरत होना ही एक सजा है। अगर वे ना पढ़े लिखे तो उसे अनपढ़ जाहिल कहा जाता है, और अगर पढ़ लिख कर कुछ बन जाए तो पढ़ाई का घमंड है। शादी ना करे तो बदचलन नकचढ़ी है। शादी कर ले तो अब आया ना ऊंट पहाड़ के नीचे। सबसे मिलकर रहे तो चालाक कहा जाता है, मिलकर ना रहे तो घमंडी कहा जाता है। पढ़ लिख कर घर संभाले तो क्यों इतने साल और पैसे खराब किए कहा जाता है। कोई नौकरी करे तो पढ़ निकला है इसके। सहकर्मी से बात करे तो बेशर्म कहा जाता है, ना करे तो छोटी सोच वाली कहा जाता है। औरतों के लिए कोई कुछ भी बोले, पर क्या औरतों के बिना घर, परिवार या वंश चलता है? सोचिए और ज़रूर बताइए। तो क्यों औरतें अपनी मर्जी से अपना जीवन नहीं जी सकती? मेरी अंतिम अच्छी बात है रिश्तों की अहमियत। जब एक व्यक्ति अपने जीवन से विदा लेता है तो उसके कपड़े, बिस्तर, उसके द्वारा इस्तेमाल किया गया हर सामान घर से निकाल दिया जाता है, पर कभी भी उसके द्वारा कमाया गया पैसा या उसकी प्रॉपर्टी, धन दौलत कभी भी नहीं निकाले जाते, बल्कि अंतिम समय में उसके गले का हार, हाथों की अंगूठियाँ खींच खींच कर निकाल ली जाती हैं। इससे पता चलता है कि आज रिश्ते किन चीज़ों पर टिके हैं। इसलिए इन रिश्तों की अहमियत समझे। जिस प्रकार उसके पैसे या प्रॉपर्टी को संभाला है, उसी प्रकार उस इंसान की अच्छी यादों को भी संभाल कर रखिए। अगर आपको ये मेरी अच्छी बातें अच्छी लगी हो तो इन्हें लाइक और शेयर करना ना भूलिए, और इनमें से आपको कौन सी बात अच्छी लगी है ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे।